Hello everyone, today is day 12 of best 30 day journey with physics. In this video we are going to study class 10 science chapter 30 magnetic effect of electric current. Topics to be covered in the chapter. इस ये सारे टॉपिक्स हम पुरानी वीडियोस में पढ़ चुके हैं। आज हम Electric Generator के आगे से पढ़ेंगे। अगर ये टॉपिक्स आपने नहीं पढ़ा है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया होगा, उस पर जाके इन सारे टॉपिक्स को पढ़ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। Electric generator. Electric generator का काम क्या है? Electric generator converts mechanical energy to electric energy. Mechanical का मतलब एक ऐसी एनर्जी जिसको हम रोटेट करते हैं, इसको वो कन्वर्ट कर देता है electrical energy में, प्लस माइनस electrical energy में। तो आइए समझते हैं इस generator को। पुराने generator की तरफ देखिए, ये हमारा डीजल है जिसके अंदर डीजल डाला जाता है, टैंक है, और जब ये रोटेट होता है तो यहाँ पे वायर्स हैं जहाँ से करंट प्रोड्यूस होता है। सेम ऐसे ही यहाँ पे डीजल डाला जाता है तो यहाँ पे वायर्स हैं जहाँ पे करंट प्रोड्यूस होता है। सेम ऐसे ही ये एक साउंड प्रूफ generator है जो किसी बड़े बंगले में इस्तेमाल किया जाता है। साउंड प्रूफ का अर्थ है कि इसके अंदर कोई भी साउंड प्रोड्यूस नहीं होती। हाँ, थोड़ी सी वाइब्रेशंस हो सकती हैं बट साउंड नहीं आता। ये एक छोटे से ऑफिस के लिए generator है जिसके अंदर लैपटॉप चलाया जा सकता है। तो आइए पढ़ते हैं प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक मोटर। इस फिगर को ध्यान से देखते हैं। यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर कॉइल है ए बी सी डी। अगर इस कॉइल को इंजन की सहायता से यानी रोटेटर की सहायता से, जो हमने डीजल डाला था उसकी सहायता से इसको रोटेट किया जाए magnetic field के अंदर, तो ये कॉइल जो है एक करंट जनरेट करेगी। इस करंट को हम एक्सटर्नल सर्किट में ले सकते हैं बाहर की तरफ। तो इसका अर्थ ये है कि Electric Generator जो है वो प्रिंसिपल ऑफ electromagnetic induction के ऊपर काम करता है, जो कि है when a rectangular coil is rotated perpendicular to uniform magnetic field and induced current is produced. अगर एक रेक्टेंगुलर कॉइल को magnetic field के अंदर रोटेट किया जाता है तो उस कॉइल के अंदर अपना एक नया करंट बनता है, उस करंट को हम induced current कहते हैं। अब पढ़ते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ Electric Generator के बारे में कि कैसे कैसे Electric Generator में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। पहला है आर्मेचर कॉइल। एक कॉइल है ए बी सी डी, इसको हम आर्मेचर कॉइल कहते हैं। और rectangular coil A B C D of insulated copper wire wound on soft iron core is called armature. अब यहाँ पे एक मैग्नेट है, हमारा नॉर्थ साउथ मैग्नेट यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ये रहा नॉर्थ साउथ मैग्नेट। इसकी डायरेक्शन है नॉर्थ से साउथ की तरफ। ये जो मैग्नेट है ये बहुत पावरफुल मैग्नेट होते हैं और ये हॉर्सशू शेप होते हैं, इस तरीके से पीछे से ये कनेक्टेड होते हैं। So a coil armature is placed between two poles of strong magnet such that the arm A B and C D are perpendicular to direction of magnetic field. अगर आर्म्स ए बी और सी डी को देखें, ये आर्म ए बी है और ये आर्म सी डी है, इसके, इसको अगर आप ध्यान से देखें तो magnetic field एन और एस के परपेंडिकुलर ये दोनों बने हुए हैं। देखिए ये दोनों यहाँ परपेंडिकुलर का मतलब है 90 डिग्री के एंगल पे हैं। जब ये 90 डिग्री पे के एंगल पे होते हैं और कॉइल रोटेट होती है मैकेनिकली, तब जाके बहुत ज़्यादा करंट प्रोड्यूस होता है। थर्ड पॉइंट है स्लिप रिंग। स्लिप रिंग का अर्थ है कि ये जो रिंग्स हैं वो स्लिप करती हैं। आप जा, आप जानते होंगे कि जो बेयरिंग्स होती हैं जिसमें छोटे-छोटे आयरन बॉल्स होती हैं, ये जो आयरन बॉल्स होती हैं इस बेयरिंग को आसानी से रोटेट करती हैं। सेम ऐसे ही यहाँ पे स्लिप रिंग्स आपको दिख रही हैं। ये हमारे पास हैं स्लिप रिंग्स, यहाँ पे दिख रहा है ये है स्लिप रिंग, रिंग वन, और ये दूसरी रिंग है, ये सर्कुलर होती है रिंग टू। और इस स्लिप रिंग के साथ ब्रशेज लगी हैं B one and B two. B two brush ये रहा और बी वन ब्रश ये रहा। जब ये रोटेट करता है, जब ये कॉयल रोटेट करेगा तो बी वन और बी टू रोटेट नहीं करता, जबकि ये जो रिंग्स हैं वो कंटिन्यूसली इसके साथ ही रोटेट करती रहती हैं। इसका अर्थ ये है कि B one B two R two के साथ हमेशा जुड़ा रहता है, बट बी टू रोटेट नहीं करता, यानी बियरिंग के ऊपर लगा हुआ है, स्लिप रिंग के ऊपर लगा हुआ है, ये स्लिप करके आगे की तरफ रोटेट होता रहता है। नेक्स्ट है ब्रशेस। ब्रशेस अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पे दो ब्रशेस हैं, बी वन और बी टू। ये जो ब्रशेस हैं वो आर वन और आर टू स्लिप रिंग से कनेक्टेड हैं। Through these brushes the current induced in armature coil is sent to external circuit. अगर ये ब्रशेस आर वन और आर टू रिंग से जुड़े हैं तो यहाँ पे जो करंट जनरेट हो रहा है उस करंट को ये बाहर की तरफ निकालने में सहायता करते हैं। अब पढ़ते हैं working of electric generator के बारे में कि Electric Generator काम कैसे करता है। यहाँ पे दो फिगर्स हैं, यहाँ पे एक लेफ्ट हैंड साइड में फिगर है और एक राइट हैंड साइड में फिगर है। तो एक एक करके समझते हैं एक एक फिगर के बारे में। तो लेफ्ट हैंड साइड के फिगर को पहले समझते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में क्या हो रहा है। यहाँ पे दो पोल्स हैं, दो मैग्नेट्स हैं, यहाँ पे नॉर्थ मैग्नेट है, ये पे साउथ मैग्नेट है। अब एक कॉइल है हमारे पास ए बी सी डी, इस कॉइल को यहाँ से रोटेट किया जा रहा है कंटिन्यूसली। जब इस कॉइल को रोटेट किया जाता है तो magnetic field की डायरेक्शन है नॉर्थ साउथ यहाँ पे है, और इस कॉइल को जब रोटेट किया जाता है तो यहाँ पे एक करंट जनरेट होता है, induced current कहते हैं उसको। Magnetic field की जो डायरेक्शन है वो एन टू एस है। A B C D moves upward and downward respectively. ये अपवर्ड एंड डाउनवर्ड मूवमेंट जो है वो मैकेनिकल हमें डीजल इंजन के सहारे से किया जा रहा है। जब ऐसा होता है कि इस कॉइल को magnetic field के बीच में रोटेट किया जाता है, जो जो करंट बनता है वो बी टू से बी वन की तरफ बनता है। ये फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से हमें पता लगता है। अब नेक्स्ट फिगर की तरफ जाते हैं। ये हमारी नेक्स्ट फिगर है, ये रहा। यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे अब जब रोटेट हुआ है फर्स्ट टाइम तो डीसी इधर आ गया है और एबी इधर आ गया है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये कंटिन्यूस रोटेशन हो रहा है। रोटेशन होने के बाद ये जो आर वन रिंग है वो बी वन के साथ कंटिन्यूसली कनेक्टेड है, बी टू रिंग जो है वो यहाँ आर टू के साथ कंटिन्यूसली कनेक्टेड है। अब देखते हैं कि यहाँ पे क्या होता है। Magnetic field की जो डायरेक्शन है वो नॉर्थ से साउथ की तरफ है, नॉर्थ से साउथ magnetic field की डायरेक्शन है। और DC B A moves upward upward and downward respectively. क्योंकि इंजन रोटेट कर रहा है तो डीसी ऊपर की तरफ जा रहा है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक एरो बना हुआ है, ये ऊपर जाने वाला एरो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। ये एरो ऊपर जाने की तरफ बता रहा है कि डीसी ऊपर जाएगा और बीए जो है वो नीचे जाएगा। अब जब डीसी बीए ऊपर जाएगा तो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के हिसाब से यहाँ पे induced current जो होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा। इस फिगर में जो डायरेक्शन दिख रही है आपको लेफ्ट साइड में, उसके अपोजिट डायरेक्शन में राइट साइड में आपको करंट जनरेट किया हुआ दिखेगा। यहाँ पे मतलब दो करंट बन रहे हैं, एक पॉजिटिव डायरेक्शन में एक नेगेटिव डायरेक्शन में। इसका ध्यान से रखिएगा कि एसी का मतलब क्या होता है वो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। Working of electric generator. अब electric generator काम कैसे करता है, आपने जो पिछली स्लाइड पढ़ी थी वहाँ मैंने electric generator कैसे काम करता है इसके बारे में अच्छे से बताया था। एक बार और ध्यान देते हैं। If the coil ABCD rotates clockwise then the arm AB moves upward and the arm CD moves downward which cut the magnetic field lines of source. ABCD coil continuously rotate हो रही है, AB ऊपर की तरफ जा रही है और CD हर बार नीचे की तरफ जा रही है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। जब AB ऊपर की तरफ और CD नीचे की तरफ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कंटिन्यूअसली जा रही है तो इस कॉइल के अंदर एक करंट प्रोड्यूस हो रहा है जिसका डायरेक्शन है B2 से B1 की तरफ। इसका डायरेक्शन है B2 ब्रश से B1 की तरफ। ध्यान रखिएगा B2 ब्रश से B1 की तरफ। अब है according to Fleming left hand rule, यहाँ पे B2 से B1 की तरफ करंट बनेगा जब ये कॉइल रोटेट होगी नॉर्थ साउथ मैग्नेट के बीच में। According to Fleming right hand rule, the induced current flow from A to B in arm AB and CD in arm CD. It flows along ABCD, therefore the induced current flow in circuit through B2 to B1. अब नेक्स्ट डायग्राम, क्योंकि वो रोटेट हो गया है तो CD का जो साइड है वो इधर आ गया है और AB का साइड यहाँ पे आ गया है। अब पढ़ते हैं, after half a rotation of armature the arm CD moves upward and AB moves downward. CD ऊपर जाएगा और AB नीचे जाएगा नेक्स्ट रोटेशन में, क्योंकि इससे पहले जो रोटेशन था वो क्लॉकवाइज था तो AB लेफ्ट साइड में था और CD राइट साइड में था। अब ये हाफ रोटेशन के बाद CD लेफ्ट साइड में आ गया और AB जो है वो राइट साइड में आ गया। अब जो करंट की डायरेक्शन होगी वो उसके विपरीत होगी जो पुराने वाले में थी। पुराने वाले में करंट की डायरेक्शन B2 से B1 की तरफ थी, इस बार जो है वो करंट B1 से B2 की तरफ जाएगा। The induced current now flow is reverse direction, that is along DCBA. The current now flows from B1 B2. Fourth point है, the direction of current in external circuit changes every equal interval of time is called alternative current. तो आपने एक फिगर में देखा कि एक बार करंट B2 से B1 की तरफ जा रहा था और एक बार करंट B1 से B2 की तरफ जा रहा था। अगर मानते हैं कि B2 से B1 की तरफ जो करंट जा रहा है वो पॉजिटिव करंट है और B1 से B2 की तरफ जा रहा है वो नेगेटिव करंट है, तो हर हाफ रोटेशन के बाद ये करंट अपने डायरेक्शन को चेंज कर रहा है। तो ऐसे करंट जो अपनी डायरेक्शन को हर सेकंड्स में चेंज करते हैं उस करंट को हम अल्टरनेटिव करंट का नाम देते हैं। The direction of current in next in the external circuit changes after every equal interval of time is called alternative current. Topics to be covered in next video is domestic electric circuit. Thanks for watching. Do like, share, comment and subscribe the channel for further learning.